नमस्कार साथियों, जय हिंद। कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूं कि बहुत अच्छे हैं और आपकी तैयारी सुचारू रूप से चल रही है। आज का जो विषय है ये वन अग्नि है। अभी ये चर्चा का विषय इसलिए बना हुआ है क्योंकि हिमालय में लगातार वनों में आग लग रही है, यानी जंगल में आग लग रही है। समानतः वन अग्नि को जो साधारण बोलचाल की भाषा में जंगल की आग के नाम से जाना जाता है। क्या होती है जंगल की आग, इसको विस्तार से समझते हैं, कितने प्रकार की होती है, कारण क्या होते हैं, इसके उपाय क्या है, सरकारी पहल क्या है, इसको कंट्रोल कैसे किया जाता है, सब पर विस्तार से बात करेंगे। आइए खबर को देखते हैं कि आखिर ये चर्चा में क्यों बना हुआ है। खबर है साथियों की वर्षा की कमी के कारण जो himachal pradesh के क्षेत्र हैं, वहां विशेषकर जो हिमालय himachal pradesh है, जो उत्तराखंड है, वहां पर वन अग्नि, जंगल की आग लगने की जो घटनाएं हैं वो सामान्य से ज्यादा हो गई हैं और कई गुना बढ़ गई हैं। इसके पीछे का कारण क्या है ये हम लोग अभी विस्तार से बात करते हैं। इसके पीछे का देखिए सबसे महत्वपूर्ण कारण यह है कि अभी हाल ही में वर्षा की भारी कमी आपको देखने के लिए मिली है। कहां पर बर्फबारी कम हुई है? himachal pradesh और उत्तराखंड के क्षेत्रों में। ये मानसून परिवर्तन के कारण जो लालिनो एलिनो कंडीशन होती है, इनके कारण जो मानसून में परिवर्तन आया है, उस परिवर्तन के कारण बर्फबारी कम हुई है। आपने अभी हाल ही में घटना देखी कि आपके जो जम्मू कश्मीर है वहां पर जास्कर के आसपास के क्षेत्र में बर्फ पड़ी ही नहीं। आपके कश्मीर के कई क्षेत्र हैं वहां पर बर्फ पड़ी ही नहीं। himachal pradesh के कई क्षेत्र हैं वहां पर बर्फ पड़ी ही नहीं। बर्फ क्या होती है? एक तरीके से वर्षा ही है। तो वर्षा की कमी जो मानसून में क्लाइमेट चेंज की वजह से एक बड़ा परिवर्तन आया है, तो उसके तहत यह कहीं ना कहीं वहां पर बारिश कम हो रही है। तो ये डायरेक्टली कैसे प्रभाव करती है, अगर मैं बात करूं तो वर्षा जैसे ही कम हो जाती है, वर्षा या बर्फ आप कह सकते हैं, बर्फ कम होने से शुष्कता बढ़ जाती है, यानी कि वर्षा के कारण यहाँ पर पत्ते सूख जाते हैं, वर्षा की कमी के कारण यहाँ पर पत्ते सूख जाते हैं, यहाँ की टहनियाँ सूख जाती हैं, शुष्कता ज्यादा हो जाती है, जिस कारण से जंगल में जलाव लायक मटेरियल ज्यादा हो जाता है जिसमें आग लग सके। तो जंगल में आग लगने वाला सामान, आग लगने वाला जो पदार्थ है पदार्थ है ये बढ़ जाता है और इसके कारण साथियों यहां पर लगातार भारी बारिश होती है, मतलब लगातार भारी आग लग जाती है। ये बात याद रखिएगा, मतलब ये तरीके से वर्षा का कम होना इसका सबसे प्रमुख कारण हो सकता है। इसके अलावा भी बहुत सारे कारण होते हैं, लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि वन अग्नि क्या है। यहां से मैं इस चीज को शुरू करना चाहूंगा कि वन अग्नि को दो अन्य नामों से जाना जाता है। एक बुश फायर के नाम से जाना जाता है और एक जाना जाता है वेजिटेशन फायर। वेजिटेशन जो आपकी वनस्पति होती है, इनको आप लोग वेजिटेशन बोलते हो, तो वेजिटेशन फायर के नाम से भी जाना जाता है। घास वगैरह, सूखी घास वगैरह में ये आग लगती है इस कारण से।
वन अग्नि के प्रकार मुख्यतः दो होते हैं, एक तो सतही वन अग्नि होती है और एक भूमिगत वन अग्नि होती है। कौन कौन सी? एक सतही आग जिसे बोलते हैं, एक भूमिगत आग बोलते हैं। क्या सतही आग और भूमिगत आग में अंतर होता है? जो सतही आग होती है वे जमीन के ऊपर लगती है, ऊपर जो पड़े कूड़े करकट होते हैं, जो पत्ते होते हैं, जो टहनियाँ होती हैं, जो घास होते हैं, इन घास पर जो आग लगती है उसको आप लोग सतही आग के नाम से जानते हैं। और भूमिगत आग वो होती है जो कि भूमि के नीचे लगती है। भूमि के नीचे कैसे लगती है? जब भूमि के नीचे कैसे लगती है? भूमि के नीचे कुछ कार्बनिक मटेरियल पड़े रहते हैं, कुछ कार्बनिक पदार्थ आपको भूमि के नीचे दब जाते हैं। उन कूड़े करकटों में जब आग लग जाती है तो भूमि के ऊपर की परत में तो मिट्टी है, लेकिन तीन चार फीट पांच फीट नीचे आग जलती रह रही है, जलती रह रही है, जलती रह रही है, और ये आग बहुत धीरे धीरे फैलती है। लेकिन इसके कारण जो बड़े बड़े लंबे लंबे पेड़ हैं उनकी जड़ नष्ट हो जाती है, वे अंदर से जल जाते हैं, और इस कारण से जो वनस्पति का एक पूरा का पूरा जंगल है, जो पूरा का पूरा जंगल है पेड़ पौधों का, वो सब कुछ समाप्त हो जाता है, एक बड़े से बड़ा वेजिटेशन नष्ट हो जाता है वहां पे। तो इस प्रकार की जो भूमिगत आग होती है ये बहुत नुकसानदेह होती है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो भूमिगत आग आप इस प्रकार से नजारा देख सकते हैं कि आपको पता भी नहीं चलेगा एक भूमि है और भूमि के अंदर आपको आग दिख रही है यहां से निकलती हुई। तो जो कार्बनिक मटेरियल है, जो कार्बनिक पदार्थ हैं, वे अंदर जमा रहते हैं और उनमें आग लग जाती है। आग मानवीय गतिविधियों से लग सकती है, आग किसी प्राकृतिक गतिविधियों से लग सकती है, कैसी भी गतिविधियों से आग जब लगती है, लेकिन वो आग का फैलाव कहां होता है? भूमि के ऊपर फैलाव नहीं होता, भूमि के नीचे फैलाव होता है, और ये आग कई समय तक जलती रह सकती है, आपको पता भी नहीं चलेगा कि नीचे आग जल रही है। तो भूमिगत आग आपको यहां देखने के लिए मिल सकती है। इसके अलावा मैं बात करूं तो अभी हाल ही में जो आंकड़ा आया है, जो डाटा आया है, मैं उस डाटा की बात करूं तो भारतीय वन सर्वेक्षण जो आपका forest सर्वे ऑफ इंडिया है, उसने एक डाटा जारी किया है। डाटा क्या कहता है कि 16 अक्टूबर 2023 से लेकर 16 जनवरी 2024, यानी एक वर्ष का ये ये जो समय है, इसी बीच वन अग्नि के 2050 घटनाएं आपको देखने के लिए मिली हैं। यानी 16 अक्टूबर 2023 से लेके अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, यानी चार महीने लगभग प्यारे बच्चे आपको 2050 घटनाएं ऐसी देखने के लिए मिली हैं जहां पर जंगल की आग आपको देखने के लिए मिल रही है। किंतु जो विगत वर्ष में इस अवधि के दौरान वन अग्नि थी उसमें केवल दो सौ छियानवे घटनाएं देखने के लिए मिली थी। यानी जो 16, 16 अक्टूबर 2022 से लेकर 16 अक्टूबर 2023 तक थी, यानी 16 अक्टूबर 2022 से दो सोलह जनवरी 2023 तक की बीच में सिर्फ दो सौ छियानवे घटनाएं थी, जबकि दो सोलह अक्टूबर 2023 से सोलह अक्टूबर सोलह जनवरी 2024 तक 2050 घटनाएं। तो कितना बड़ा इंक्रीमेंट आपको यहां पर देखने के लिए मिल रहा है, एक बहुत बड़ा एक हाइक देखने के लिए मिल रहा है। हिमालय क्षेत्र में जो वनाग्नि की घटनाएं हैं वो किन कारणों से होती हैं, अगर इन कारणों की बात करूं तो सबसे महत्वपूर्ण कारण तो आपके लिए यह होता है कि अभी जो बर्फबारी है वो कम हुई है, जिसके कारण शुष्कता बढ़ गई है। तो शुष्क स्थितियां, शुष्क स्थितियों का बढ़ जाना एक प्रमुख कारण है। उसके अलावा हिमाचल का लगभग पंद्रह परसेंट वन क्षेत्र चीड़ से आच्छादित है और चीड़ का जो पेड़ पेड़ होता है, चीड़ का पेड़ आग लगने के लिए एक बहुत बहुत जलाव लायक लकड़ी होती है कि आप उससे बढ़िया जलाव जला सकते हैं। इसके अलावा बर्फबारी और वर्षा का अभाव ये एक प्रमुख कारण है। मानवीय गतियां गतिविधियां, लोग जाते हैं टूर ट्रैवल करते हैं, वहां पर सिगरेट पीते हैं और फेंक देते हैं। मान लो वहां पर लोग आग जलाते हैं, कैंप फायर करते हैं, लोगों का पहाड़ों पर जाकर कैंप फायर करना एक बड़ा मतलब ललायत करता है उनको, और वो कैंप फायर करते हैं और आग जलाकर छोड़कर चले आते हैं, जिसके कारण ये सारी गतिविधियां जो वहां के वेजिटेशन को नष्ट करती हैं। साथियों अगर मैं बात करूं सरकार ने अभी कौन सी पहल चलाई है, तो सरकार की 2018 में एक पहल थी वन अग्नि पर राष्ट्रीय कार्य योजना NAPFF। इसके द्वारा इसके द्वारा हम लोग जागरूक कर रहे थे, सक्षम बना रहे थे, सशक्तिकरण कर रहे थे और राज्य वनों और विभागों के साथ सहयोग करने के लिए प्रोत्साहित कर रहे थे। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो वन अग्नि निवारण और प्रबंधन योजना एकमात्र सरकार, एकमात्र राज्य सरकार प्रायोजित योजना है। तो एक तरीके से सरकार की ये पहल है जिनके मदद से हम जो है मदद कर रहे हैं किनकी, वनों में वन अग्नि रोकने की। तो आखिर इसका सॉल्यूशन क्या हो सकता है? अगर मैं सॉल्यूशन की बात करूं तो इसका सॉल्यूशन हो सकता है कि लगातार हम लोग निगरानी रखें, लगातार निगरानी रखें, निगरानी रखें। और निगरानी कैसे रखी जा सकती है? ड्रोन्स की मदद से निगरानी रख सकते हैं हम लोग, ड्रोन्स की मदद से जंगल में, क्योंकि जंगल का एक एरिया बहुत बड़ा है, जब तक हमें पता चलता है कि यहां पर आग लगी है तब तक कहीं ना कहीं बहुत देर हो जाती है, जंगल की आग फैल चुकी होती है। ड्रोन्स के माध्यम से निगरानी रख सकते हैं, अपने वेजिटेशन को सुरक्षित रख सकते हैं, क्योंकि ये नहीं रहेंगे, जंगल नहीं सुरक्षित रहेंगे तो हम सांस कैसे लेंगे। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो इसके अलावा और क्या हो सकता है, तो जो उपग्रह उपग्रह का इस्तेमाल करते हुए हम ये चीज कर सकते हैं, निगरानी रख सकते हैं। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो लोकल कम्युनिटी से एक अच्छा बिल्डअप करना पड़ेगा। जो लोकल कम्युनिटी है इस कम्युनिटी से एक अच्छा टाई अप करना पड़ेगा। पहले जैसे आग बुझाने के लिए जो तकनीक है उन तकनीकों को और उन्नत करना पड़ेगा। इस तरह के हमें जी हाँ बहुत सारे कदम और लोगों को जागरूक करना पड़ेगा। जो लोग ऐसे कैंप फायर करना चाहते हैं उनके प्रति जुर्माना लगाना पड़ेगा कि यदि वो ऐसी चीजें करते हैं, कैंप फायर करेंगे और उसको बुझाएंगे नहीं तो आपके खिलाफ एक मोटा जुर्माना लग सकता है, क्योंकि आपके एक छोटे से गलती से एक बहुत बड़ा नुकसान प्रकृति को होता है, जीवों को होता है, वनस्पति को होता है, वेजिटेशन को होता है, पर्यावरण को होता है और पृथ्वी को होता है। तो इसके लिए हमें अवेयर होना पड़ेगा, आपको अवेयर होना पड़ेगा, आवाज उठानी पड़ेगी। तो साथियों ये थी आज की खबर जो कि मैंने आपके सामने रख दी। ये टॉपिक आशा करता हूं कि बहुत अच्छे से वनाग्नि आपको क्लियर हो गया होगा। इससे संबंधित कोई भी प्रश्न आता है तो आप इसको सरलता के साथ लिख भी ले जाएंगे और हल भी कर ले जाएंगे। इसी आशा के साथ मैं आज की ये वीडियो समाप्त करता हूं। कल बेहतरीन तरीके से एक नए टॉपिक, एक नई वीडियो, एक नई समझ के साथ आपके साथ उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद। मेरा नाम था मयंक और आप रोजगार विद अंकित में मुझे देख रहे थे। धन्यवाद साथियों।